हालो फ्रेंट्स मैं आप सब लोगों का अपने इडूकेशनल चैनल पे हारदिक अभिनंदन करता हूँ फ्रेंट्स अगर आप भी हैं सरतरवी BPSC एक्जाम के अभ्यर्थी तो आपके मन में भी ये सवाल आता होगा कि इसका नोटिफिकेशन कब आएगा साथे साथ बहुत सारे सोर्स के माध्यम से ये जानकारी निकल के आ रही है कि इसका सैलेबस भी बदन ले वाला है क्या परिक्षा पैटर्न पर भी इसका कोई असर देखनी को मिलेगा ये सारी बातों पर हम लोग discussion करने वाले हैं, समझने वाले हैं कि क्या ये सारी चीज़े जो बताई जा रहे हैं कई सारे media sources के माध्यम से जो दावा किया जा रहा है, इसकी क्या सचाई है साथे साथ इसके notification का estimated date भी देखेंगे और exam के date पर भी हम लोग चर्चा करेंगे तो सबसे पहले आपको बता दें कि पिछले साल अतूर प्रशाद जी ने एक tweet किया था कि जो 70 वी BPSC परिक्षा है या उसके अलावा जो BPSC की परिक्षा है वो आम तोर पर 30 सिप्टेंबर के दिन से इसकी प्रिक्षा है वो आयोजित की जाएगी यानि तब से लेकर कि आज तक इससे पहले भी 69 BPSC के जो परिक्षा होई है वो 30 सिप्टेंबर को ही लिया गया है और future में भी 30 सिप्टेंबर को ही आपके BPSC की परिक्षा का जो प्री एक्जाम है उसको लिया जाएगा मेंस इक्जाम की बात करते हैं तो वो डिसेंबर में लिया जाएगा और उसके बात जो है वो इंटर्व्यू के लिए बच्चे आमंत्रित किये जाएंगे अब बात आती है नोटिफिकेशन की तो जैसा कि आप सब को बता है कि 30 सिप्टेंबर को इसकी परिक्षा किती थी ज जून के जो है वो फर्स्ट वीक में आपका इसका नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा सत्तरवी बीपीएसी परिक्षा का बात आती है सैलेबस की विशे में तो जी हाँ फ्रेंड्स बहुत सारे सोर्सेस के माध्यम से ये दावा तो किया जा रहा है कि इसके सैलेबस मे वीपीएसी के चर्曲 में बने है इन्होंने भी कई प्रकार के साकारात्मक जो है वो चैंजिस यहाँ पर किये हैं जैसे कि आपको पता है कि ऐसे की पेपर को शामिल किया जाना optional के paper को जो है वो qualifying करना ये सारी चीज़े जो है इसमें शामिल है तो हो सकता है कि आपको इसमें किसी प्रकार का कोई changes देखनी को मिले और ये changes जब देखनी को मिलेंगे तो आपको जब इसका notification आएगा उसी समय आपको ये बाते समझ में आएंगी अभी फिलहाल ऐसा कहा जाता है कि जो है इसकी changes होने की समझावना फिलहाल नहीं दिख रही है लेकिन इसको पूरे तरीके से नकार देना भी जो है वो सही नहीं हो सकता है कि किसी प्रकार का कोई changes आपको syllabus में भी देखनी को मिल जाए अब जाहिट सी बात है कि परिक्षा के pattern में already कई सारे बदलाव हो चुके हैं तो जब तक syllabus नहीं बदलता है तब तक परिक्षा के pattern पर फिलहाल कोई असर देखने की संभावना नहीं दिख रही है लेकिन जैसे ही इसके syllabus अगर बदलता है तो उससे परिक्षा के pattern पर भी जो है असर देखनी को मिल सकता है तो ये था overall 70V VPSC परिक्षा पर update उम्मीद है कि आप लोगों को वीडियो पसंद आया होगा अगर वीडियो पसंद आया है तो इसे like को अपने दोस्तों के साथ शेर करना न भूले और इस तरह के informative वीडियो देखने के लिए हमारे चानल से जूरे रहे थांक्यू वेरी मच मिलते हैं गले वीडियो में तब तक के लिए धन्यवाद God bless you all